अखिलेश यादों ने नरेंद्र मोदी पर कुछ गंभीर आरोप लगा दिये हैं आपने सुना होगा कि जो बड़े-बड़े सुपरस्टार फिल्म स्टार हैं या स्पोर्स स्टार हैं वो गाउं गोद लेते हैं उसका विकास के लिए, उसको अपना सेवा परदान करने के लिए वैसे ही नरेंद्र मोदी ने भी अपनी ही कंस्टिट्वेंसी के बनारसी के साथ गाउं ककड़िया जैपूर समेत साथ गाउं उन्होंने गोद लिये हैं कोई भी बिवस्ता उस सड़क उस गाउं में नहीं आप अखिलेश यादों की ये बात सुनिए कि पधान मंती जी ने बड़े पेमाने पे गाउं गोद लिये थे और सोची अगर देश के पधान संसर अगर किसी गाउं को गोद ले ले और उस गाउं की तस्वीर नबदले तो शायद मैं नहीं समझता हूँ कि किसी गाउं की तस्वीर दस साल में बदली होगी मुझे वो गाउं जिसको उन्होंने गोद लिया जो पिधान मंती जी की आदर सी होजना थी उसके तहर जो गोद लिया गया था गाउं वो पांच बर्स पहले खुब शोर हुआ था कि बनारश शेर की तरहे डूमरी में चम चमाने लगे गया एक गाउं हाकिकत में कुछ नहीं हुआ उसकी दुर्दसा वैसी की वैसी है जैसे था गाउं वैसा ही का वैसा है तूटी सड़कें कच्छी पगड़ंडियां उखड़े और तूटे हुए इंट के खंजें बदहाल हैंड पंप पावर लूम और पंके के जाली के कार खाने को आखर कब तक रफथार मिलेगी जो उस गाउं में काम होता था लोग करते थे खाली पड़े रसोई गैस के सिलिंडर अंदा धुंद बिजली कटोती के बीच इस गाउं के लोगों को हर सुबह मज़ूरी की कभी न खत्म होने वाली तलाश आखिर कब पूरी होगी तो सुची एक गाउं की तस्वीर ये है जो गाउं कभी गोद लिया गया था उस गाउं की भी तस्वीर नहीं सुदर पाई है जो भाज़पा के स्माश सिटी के जूटे सपने में गाउं के लिए कोई जगह नहीं है अपने गाउं गोध रहने की जो बात कही थी क्या वो भी जुमला था देखशी पता नहीं जिस गाउं को गोध लिया था उसका नाम भी किसी को याद है की नहीं मैं नाम पूछ करके किसी को श्रमिन्दा नहीं करूंगा क्योंकि अगर नाम याद है तो ये तो और भी बुरी बात है कि अपने नाम याद रखने के बादू भी कुछ नहीं किया जिसे गोद लिया जाता है उसे अनाद बनाकर छोड़ देना अच्छी बात नहीं है और अगर तस्वीर अद्देश मोदे बदली हो दस साल में उन तमाम गोदली हुए गाओं की तो मैं सत्ता पश्क के लोगों से कहूंगा जरूर इस सदन में बात रहा